नमो तस्स भगवतो अरहतो।
नमो बुद्धाय, जय हिंद। स्वागत है आपका हमारे इस विशेष कार्यक्रम DHAMMA DEEP में। आज हमारे इस कार्यक्रम में देहरादून से जुड़े हैं लीशु इंस्टीट्यूट के प्रेसिडेंट गेशे थुप्तेन नेगी रिम्पोचे जी। आइए हम उनसे आगे की चर्चा करते हैं और उनसे जानेंगे बौद्ध धम्म के बारे में। स्वागत है गुरुजी आपका हमारे इस कार्यक्रम में।
जी धन्यवाद जी, धन्यवाद जी।
हम आपसे जानना चाहेंगे गुरुजी कि बौद्ध धम्म के बारे में, जैसे कि आप जिस धम्म, बौद्ध धम्म या बॉन बुद्धिज़्म आप जो कहते हैं, उस बॉन बुद्धिज़्म में तीन भाग सबसे महत्वपूर्ण है, सूत्रा, तंत्रा और सौक्षण।
बिल्कुल जी, बिल्कुल जी, सौक्षण जी
ठीक है, तो क्या आप हमारे दर्शकों को तंत्रा के बारे में बताएंगे?
बिल्कुल। नमो बुद्धाया। और आज सुभारती चैनल के DHAMMA DEEP के सदस्यगण और यहाँ लीशु इंस्टीट्यूट में आए हैं। और पिछले बार हमारा चर्चा हुई थी बॉन बुद्धिज़्म के बारे में और सूत्रा के बारे में। आज तंत्रा के बारे में जानना चाह रहे हैं। तो जितना मुझे ज्ञान है, समझ है, तो मैं आज आपके सम्मुख कहना चाहता हूँ। असल में सूत्रा, तंत्रा, जोक्छेन ये तीनों एक प्रैक्टिस है और ये तीनों एक उपाय है और ये तीनों एक मेथड्स है और जिस पे ज़रिए हम लोग जो है तो इस संसार को अच्छी तरह से जान पाए और इस संसार के दुख सुख और दुख को जान करके और वहाँ से हमने मुक्ति और निर्वाणा प्राप्त करने का एक रास्ता है। तो उसी के क्रम में जो सूत्रा जो है तो आ, क्या कहते हैं, पीछे एपिसोड में हमने बात की थी, जहाँ भी क्या कहते हैं हमारे को हमेशा प्रयत्नशील रहना चाहिए ताकि उसको जो है तो हम लोग आ, हमेशा के लिए एक साबित कर सके। उसी प्रकार आज तंत्र की जो बात आता है तो इसमें भी मेन चीज़ वही है, जितने भी संसार के प्राणी हैं सभी दुखी है और उस दुख से निवारण पाने के लिए कहीं ना कहीं अपना रास्ता खोजते हैं। तो उसी के अनुरूप जहाँ हमारा तंत्र की जो बात होती है तो यहाँ पर हमारा जो आ, एक अज्ञानता जो है तो हमारे साथ आ, जो हमारा विकृत मन और मन की बात, जो विकृत जो मन है उसको हमारे को अधिकांश जान करके किसकी वजह से, किसके कारण और किसके द्वारा विकृत हुआ है, उसको जान करके उसको हमने रूपांतरण करना है। तंत्र का मतलब है रूपांतरण करना है, ट्रांसफॉर्म करना है। जैसे कि प्रत्येक व्यक्ति के अंदर एक घृणा आ जाता है। जब प्रत्येक व्यक्ति के अंदर घृणा आ जाता है तो घृणा को हम लोग जो है तो आ, प्रेम में बदलते हैं, ट्रांसफॉर्म करते हैं। प्रेम और घृणा एक ही चीज़ से उत्पन्न हुई है, लेकिन उसका कारण अलग रहा और जब जान गए तो हमने उसको ट्रांसफॉर्म किया, उसको बदल दिया। जैसे कि हमारा पास संसार में जितने भी चीज़ें हैं वो सुख का कारण भी है और दुख का कारण भी है। उसी साथ साथ में वो विष भी है और वो औषधि भी है। जब तक हम विष को जानेंगे नहीं, पहचानेंगे नहीं, उनकी विषता को ना जाने, तो हम उसको औषधि भी नहीं बना सकते हैं। और जब हम लोग विष को अच्छी तरह से समझते हैं, उसको जानते हैं, तो कुछ अन्य चीज़ों उसको मिला करके उसको औषधि बनाते हैं। तो उसी प्रकार तंत्र का जो एक प्रतिक्रिया जो है, तो मूल रूप से जो हमारे काम, क्रोध, लोभ, मोह इत्यादि को रूपांतरण करके दया, करुणा और प्रेम इनमें ट्रांसफॉर्म करना है। तो यही एक विधियाँ हैं। तो उसका आ, क्या कहते हैं, जिस जिसके बारे में हम लोग सीखते हैं, जिसके बारे में हम लोग जानते हैं, वो एक तंत्र के बारे में जान, तंत्र के द्वारा जानते हैं और वज्रयाना जो हम लोग कहते हैं उसके बाद द्वारा ही हम लोग इस चीज़ को जानते हैं। वैसे तो तंत्र का मतलब जो है तो एक व्यवस्था भी कहते हैं हम लोग, जैसे कि प्रजातंत्र है, स्वतंत्र है, ये एक व्यवस्था है अपना बनाई हुई। उसी प्रकार ये तंत्र जो है एक व्यवस्था है कि काम, क्रोध, लोभ, मोह जितने भी हमारे मन की जो विकृतियां हैं उनको जो है तो उसके अनुरूप ट्रांसफॉर्म करना है। जैसे कि कभी मैंने ऐसा देखा था, एक छोटा सा बच्चा पिताजी के नए गाड़ी के ऊपर वो खेल रहा था। तो खेलते खेलते उसमें आ, कुछ लिखने लग गया। तो पिताजी का तो बिल्कुल अच्छा था, नया गाड़ी ली थी और बच्चे कॉइन से कुछ लिख रहा था, तो बड़ा गुस्सा आया। तो उन्होंने उस पर आई लव you पापा लिखा हुआ था और एकदम उसको गुस्सा आया, ये क्या लिख दिया करके, स्क्रैच मार दिया करके दरवाज़ा बंद कर दिया। तो बच्चे का उंगली जो है तो गाड़ी के अंदर फंस गया। जैसे ही उसका उंगली गाड़ी के अंदर फंस गया तो बच्चे रोने लगी। तो घर से माँ चिल्ला के आई कि बेटा क्या हुआ। जब देखा तो उसमें फंसा हुआ देख करके माँ को बड़ा गुस्सा आया और बाप माँ दोनों मिल करके बेटे को हॉस्पिटल ले गया। परंतु बच्चे का उंगलियाँ मुलायम होने की वजह से और जो गाड़ी की ताकियों में रबड़ लगाने की वजह से कोई ऐसा हानि नहीं पहुँचा था।
लेकिन जब वापस आके दोबारा वो अपना अधूरा काम को साफ करने लग रहे थे तो उसने वहाँ देखा कि आई लव यू पापा जो लिखा हुआ था, उससे जो है तो उसकी जो घृणा था, गुस्सा था, वो जो है तो प्रेम में बदल गया, तो वो ट्रांसफॉर्म हो गया। तो जब तक हम लोग अपनी जो क्या कहते हैं गुस्सा और जो क्या कहते हैं घृणा, उस चीज़ को हम लोग नहीं पहचानते हैं, तब तक हम उसको ट्रांसफॉर्म नहीं कर पाते हैं। तो इसीलिए जो है तो ये एक विधि है जो हमारा क्या कहते हैं तंत्र विद्या में है, तो उसको हम लोग ट्रांसफ़र करते हैं। जैसे कि कहते हैं कि सारा पृथ्वी सृष्टि जैसे दृष्टि वैसे सृष्टि, सृष्टि को देखने का अपना नज़रिया है और जैसे हम लोग देखते हैं सृष्टि वैसे आपको दिखता है। तो यहाँ पर ये कहते हैं कि जो बाहरी दुनिया है और अंदर की दुनिया है, दोनों के बारे में बताया है कि जितने भी बाहरी जो दुनिया है वो देवी देवताओं के समान, अंदर की जो दुनिया है वो भी देव, देवी देवताओं के समान। तो इसलिए अगर आप सारा प्राणी, सारा सृष्टि को देखने का नज़रिया बदल दे दोगे तो वहाँ पर हमारे को ना काम, क्रोध, लोभ, मोह इत्यादि कुछ नहीं रहेगा। जब ये कुछ नहीं रहेगा तो आप अत्यंत सुखी और अत्यंत आ, क्या कहते हैं आनंद में रहोगे। तो ये एक विधि है, तरीका है तंत्र के द्वारा इन चीज़ों को जानने के लिए। तो सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि जितने भी जो बाहरी दुनिया है और अंदर की दुनिया है, दोनों बिल्कुल एक देवी देवताओं की तरह है। तो हम उनको छेड़खानी भी नहीं करेंगे, उनको दुख तकलीफ पहुंचाने का काम भी नहीं करेंगे। तो इसलिए जो है तो दोनों को हानि पहुंचाने के काम भी नहीं करेंगे। जब इन चीज़ों को हम हानि पहुंचाने के काम नहीं करते हैं तो फिर उससे हमारे को भी हानि नहीं होता है, हमारे को भी सुखी मिलता है। तो ये तो उसी प्रकार फिर हमारे इसमें जो तो पांच तत्व है और इंसान का अंदर की पांच तत्व है, बाहरी पांच तत्व आपका है कि क्या कहते हैं वायु, आकाश, जल, अग्नि, धरती है। उसी प्रकार इंसान का अपना पांच तत्व है। जैसे हम लोग वायु लेते हैं तो हमारे अंदर पानी भी है, हमारे अंदर क्या कहते हैं ये हीट भी है। तो उसी प्रकार के हमारा मच्चा जो भी है, ये सब जो है तो पांच तत्व से जुड़ा हुआ है। तो बाहरी पांच तत्व अगर हमारा आ, क्या कहते हैं साफ़ सुथरा इन्वायरमेंट अच्छा होगा तो हम भी साफ़ सुथरा अच्छे होंगे और हमारा दीर्घ आयु भी होगा। तो उसी प्रकार इसको हम लोग कई बार हम लोग क्या कहते हैं पांच रंगों से, जैसे कि पांच किस्म के जो हमारा क्या कहते हैं झंडा लगाते हैं, उसके द्वारा भी हम समझाते हैं कि क्या कहते हैं पांच तत्व को समझाने के प्रयास प्रयास करते हैं कि ताकि बाहर की पांच तत्व को जान करके अपने पांच अंदर के पांच तत्व को हानि ना पहुंचाए। तो इस तरह से तरह तरह की विधियां हैं। ये चीज़ें कुछ मंत्रों के द्वारा हम लोग दिखाते हैं। आ, ओम, हों, तीन मंत्र है। जैसे आ हम लोग कहते हैं कि क्या कहते हैं आ, ये जो तो धर्मकाया, ओम जो है तो संभोगा काया, हुम जो है तो निर्माणा काया। तो ये तीन के तीन चीज़ों के द्वारा हम लोग उनको ये जो तो तीन अक्षरों के द्वारा हम लोग उन तक पहुंचाने का काम करते हैं, उन चीज़ों को जानने की कोशिश करते हैं। तो हम चाहते हैं कि हमारा जो इसमें क्या कहते हैं बॉर्न बुद्धिज़्म में हो या बुद्धिज़्म में है, दोनों तीन कायों का बहुत ही महत्व है। कहते हैं कि हमारे को जो है तो तीन काय के अनुरूप होना है। तब तीन काया के अनुरूप होने के लिए एक मात्र जो क्या कहते हैं विधि है, वो ये क्या कहते हैं तंत्र और ज़ोक्चन में है। अब तीन काया में हम लोग किस तरह से हम लोग अपने को वो कर सकते हैं, जैसे कि हमारा मन है, ये बिल्कुल क्या कहते हैं धर्माकाया की तरह है। तो हमारा ज़ुबान जो है तो हमारा क्या कहते हैं संभोगा की तरह है। हमारा जो कर्म है वो एक धर्माकाया की तरह है। जब हमारा मन की शुद्धि हो जाती है तो उस दिन हमारा ज़ुबान भी शुद्ध हो जाता है। जब हमारा ज़ुबान शुद्ध हो जाता है तो हमारा कर्म भी शुद्ध हो जाता है। अगर ये तीनों शुद्ध हो जाता है तो हम तीनों क्या कहते हैं ये जो काया है उसके अनुरूप हो जाते हैं। तो मतलब चाहे कुछ भी हो, हमारा क्या कहते हैं जो विकार चीज, हमारे जो विकृत हुए हुए मन है उसको विकार से आ, क्या कहते हैं निकाल करके वो मोक्ष और निर्वाणा के और ले जाने का एक विधि है, एक तंत्र विधियाँ है।
बहुत सुंदर गुरुजी, आपने अपने वक्तव्य के माध्यम से सूत्रा के बारे में, तंत्रा के बारे में हमारे दर्शकों को बताया। तो अब हमारे दर्शक फिर आपसे जानना चाहते हैं, दर्शक क्या, मैं खुद भी उत्सुक हूँ आपसे ये जानने के लिए गुरुजी कि सोक्षण क्या है, इसका क्या महत्व है हमारे बॉर्न बुद्धिज्म में, इसके बारे में आप थोड़ा हमें अवगत कराएंगे।
जी, तो यहाँ पर मैं आ, क्या कहते हैं अभी थोड़ी देर पहले तंत्र के बारे में बोला था, तो अब ज़ोक्चन के बारे में थोड़ा सा मैं जितना मैं जान पाया हूँ, समझ पाया हूँ, मैं आपके सम्मुख बताना चाहता हूँ। जैसे कि मैंने कहा, हमारा जो क्या कहते हैं मन और एक विकृत मन है। जब मन जो है तो हमारा एक शुद्ध चेतन जिसको हम कहते हैं, और इसका कई वाक्य हैं, कई शब्दों में बयां करते हैं। कुछ लोग तो क्या कहते हैं, जैसे कि जब राम नाम सत्य कहते हैं, जो राम नाम सत्य हैं तो उसी को हम क्या कहते हैं, जो क्या कहते हैं ट्रू नेचर ऑफ माइंड, उसी को कहते हैं। जो विकृत हो जाता है तो वो किसी अन्य आ, उसके साथ, जैसे कि अटैचमेंट है, आ, और उसके साथ में जैसे हमारा क्या कहते हैं घृणा है, उसके साथ में हमारा आ, काम है, क्रोध है, लोभ है, मोह है, उसके द्वारा जो हमारा क्या कहते हैं ये जो बदल जाता है तो विकृत हो जाता है। तो उन चीज़ों को आ, एक जानने की एक विधियाँ हैं। तो यहाँ जब ज़ोक्चन के बारे में हम लोग बात करते हैं तो बात यही है, स्पष्ट है।
एक मैं छोटी सी आपको एक कहानी बता करके शुरू करना चाहता हूँ। एक छोटी सी बच्ची है। अब छोटी सी बच्ची हमेशा नहाने जाती थी, अपने बाथरूम में नहा करके अपने आप को चेहरे जो है तो आईना में देखती थी और बहुत खुश होती थी। एक दिन हुआ क्या, आगे पीछे ठंडा पानी में नहाती थी तो कोई ऐसा भाप नहीं बना। जब भाप नहीं बना तो आपका जो शीशा है, मिरर बिल्कुल साफ़ सुथरा था, लेकिन उस दिन ठंड होने की वजह से गर्म पानी में नहाया। गर्म पानी में नहाने के साथ जो तो एग्जॉस्ट फैन उनका था नहीं, तो वो क्या होती है कि आपका शीशा जो है बिल्कुल ब्लर हो गया, क्योंकि जो हमारा भाप निकलता है वो शीशा के ऊपर बैठ जाता है। वो बेचारी नहाने के धोने के बाद बड़ा उत्सुक हुआ कि आज तो मैं और भी सुंदर हो गया होऊंगा, ताकि आज गर्म पानी में मैंने नहाया है, समय लगाया है, सब कुछ। जब चेहरे देखने गई तो अपने चेहरे जो तो उस शीशे में दिखाई नहीं दिया। जब शीशे में जब दिखाई नहीं दिया तो उनको बड़ा दुख हुआ और डर गई और रोने लगी। रो करके फिर दरवाजे से बाहर माँ को चिल्लाती है, तो माँ अंदर आके पूछती है क्या हो गया बेटा। जब बेटी बोलती है कि आगे पीछे मैं अपना चेहरा देख पाती, आज मैं अपना चेहरा नहीं देख पा रही हूँ, ये क्या हो गया, वो डर गई। तो माँ कहती है आज आपने गर्म पानी ने नहाया, जिसकी वजह से आपके यहाँ पूरा भाप बढ़ गया, भाप बनने की वजह से आपके शीशे पे जो है तो भाप जम गया, उसकी वजह से आप अपने आप को नहीं देख पा रही है। अगर आपको अपने आप को देखना है तो शीशा को, आईना को साफ़ करना पड़ेगा। तो ये कह करके माँ ने पहला उनको ज्ञान दिया। अब इसलिए ज़ोक्चन या सूत्रा या तंत्रा या ज़ोक्चन है, किसी चीज़ को भी जानने के लिए जो है एक ज्ञानी और एक अच्छा जो गुरु होना अनिवार्य है। अदरवाइज़ हम लोग कहीं भटक सकते हैं, उसमें भूल सकते हैं और गलत तरीके से अपना कर, अपना सकते हैं। तो इस तरह से कई चीज़ों का वो हो जाता है। तो इसलिए यहाँ पर जो है तो फिर एक अच्छा शिक्षक क्या होना बहुत ज़रूरी है, अनुभवी शिक्षक होना अनुभवी है। तो उन्होंने उस समय में वो बता दिया। जब उन्होंने आईना को साफ़ किया तो चेहरा देख लिया तो खुश हो गया। तो जीवन भर में जो है तो वो लड़की जो था अपने आईना साफ़ करना, अगर साफ़ नहीं दिखता है तो दोबारा उसको पहुंचना नहीं भूलेगी। उसी प्रकार हमारे जो मन है, मन के ऊपर इतनी परत जमा हुआ है तो जिसके वजह से जो है तो हम लोग अच्छी तरह से नहीं देख सकते हैं। जैसे कि आपका मन है, मन के ऊपर काम की परत है, क्रोध की परत है, लोभ की परत है, मोह की परत है, तृष्णा की परत है, ऐसे जमे हुए हैं। जब तक हम इस चीज़ को साफ नहीं करेंगे तब तक हम जो है तो आ, क्या कहते हैं आ, अपने उस ट्रू नेचर स्वचित उसको हम लोग नहीं देख सकते हैं। तो इसलिए हमारे को सबसे पहले जो तो ये काम, क्रोध, लोभ, मोह इत्यादि इन तीन चीज़ों को जाननी आवश्यक है। जब इसको जानोगे तो उसको भी हम किस तरह से साफ करना है उसका विधि भी पता लग जाता है। जैसे कि आप स्रोत का पानी सबसे शुद्ध होता है और स्रोत का पानी इतना शुद्ध होता है कि उससे शुद्ध पानी कहीं और नहीं मिलता है। लेकिन जब स्रोत का पानी पीने के लिए कितने लोगों को मिलता है? कुछ लोगों को, चंद लोगों को, जिसके इर्द गिर्द रहते हैं उन्हीं को उपलब्ध होता है। बाकी तो पानी वहाँ से आगे निकल के जाता है, कूल में लेके जाते हैं, जहाँ मिट्टी होता है, पत्थर होता है, हवा होता है, तो वो क्या होता है, गंदा हो जाता है, पोल्यूटेड हो जाता है। जब पोल्यूशन हो जाता है तो फिर वो क्या कहते हैं, तरह की बीमारी लाएगा, परेशान करेगा, सुख नहीं मिलेगा। तो इसलिए हमारे को अगर उस पानी को पीना है तो हमारे को फिर दोबारा उसको शुद्ध करना पड़ेगा। उसका शुद्ध करने का पुराना विधि होता था कि आप गदला पानी को एक आ, बर्तन में लेकर के एक दो दिन के लिए बिना हिलाए डुलाए उसको छुए बगैर रख दोगे तो धीरे धीरे उसका परत जो है तो नीचे चला जाता है, ऊपर का पानी निकल के साफ हो जाता है। तो उसको उपयोग करते थे, एक विधि है। तभी उसमें जो है तो फिर हम लोग जैसे कि हम लोग मेडिटेशन करते हैं, शांत रहते हैं, उस भावों को देखते हैं, तो उससे हम लोग जो है तो उस अपना ट्रू नेचर ऑफ माइंड को देखने का एक प्रतिक्रिया है। जोक्छेन जो है तो एक इसी का एक प्रतिक्रिया है, इसी का जानने का एक विधि है, उसको हम जोक्छेन कहते हैं। तो यहाँ पर जो है तो क्या कहते हैं, जब हमारा आ, मन तो साफ है लेकिन उसके ऊपर जो परत जमा है तो हम लोग जो कुछ भी होता है उस परत के अनुसार चलता है, तो वो पूरा विकृत हो जाता है। उस विकृतता को साफ करने के लिए एक विधि है। तो ये एक जोक्छेन का पार्ट, जोक्छेन का एक टीचिंग है, प्रैक्टिस है। तो इसको हमने देखना है। तो इसके लिए हमारे को आ, क्या कहते हैं, चौकड़ी मार के बैठना पड़ेगा, ध्यान लगाना पड़ेगा, मन की उस तरंगों को देखना पड़ेगा, कौन सा काम कर रहा है, हमारे मन में घृणा उठ रहा है, काम उठ रहा है, क्रोध उठ रहा है, मोह उठ रहा है, कौन सा उससे काम कर रहा है। तो इसी प्रकार से हम लोगों को उस चीज़ को जानने के लिए जो एक विधि जो है वो जोक्छेन है। जैसे कि आपका आ, क्या कहते हैं, सूरज है, सूरज सबके लिए एक समान है, उसमें कोई भी गंदगी नहीं है, बिल्कुल साफ है। लेकिन क्या होता है जी, जब सूरज के ऊपर जो है तो आपका आ, बादल आ जाता है, जब बादल आ जाता है तो फिर गरजने लगता है, जब गरजता है तो वो पानी बरसता है, पानी बरसता है तो फिर वो एक क्या कहते हैं, खाला बना करके फिर बहुत पानी इकट्ठा होके फिर डिज़ास्टर हो जाता है। तो उसी प्रकार के हमारे परिवारों के अंदर, हमारे देश के अंदर, इस संसार के अंदर इतना प्रलय हुआ है, तो लड़ाई झगड़ा काम, ये सब चीज़ें जो है तो ये काम क्रोध लोभ मोह इनके द्वारा हो रहा है। तो हमारे को इस चीज़ को जानने के लिए, ट्रू नेचर ऑफ माइंड को जानने के लिए एक जोक्छेन का एक विधि है। तो ये बहुत ही आ, बहुत ही आसान भी है और बहुत मुश्किल भी है। अगर समझे तो ये एक एक समय पर ही आप समझ सकते हो, अगर नहीं समझता तो बहुत मुश्किल से भी नहीं समझ पाओगे। तो इसलिए ये चीज़ें जो है तो प्रत्येक व्यक्ति को बताया भी नहीं जाता है, दिखाया भी नहीं जाता है। तो यहाँ पर हमारा पुराने ज़माने में हमारा हिंदुस्तान में कई विकृतियाँ हैं। आप कहते हैं कि शूद्र को अगर क्या कहते हैं वो ग्रंथ पढ़ने लगेंगे तो उसके कान में हम लोग तिल क्या कहते हैं ये जो तो शीशा लगाने की बात जो करते हैं ना, तो लेकिन ये चीज़ें कुछ ऐसा होता हुआ नहीं लगता है मुझे। लेकिन जो है तो हमारे को कुछ चीज़ों को हर किसी को दिया नहीं जाता है। छोटे हो, सोच छोटा हो, जिसके बारे में ज्ञान नहीं हो, जिसको समझ नहीं पाता हो, अगर छोटे से चीज़ में हम लोग के ज़्यादा बड़ा सामान लगा देंगे तो वो तो फट जाएगा, तो फट जाएगा तो उसका नुकसान हो जाता है। तो इसलिए मेरे ख्याल से नहीं लगता है कि जो हम लोग शूदर बोलते हैं वो शूदर नहीं, मेरे ख्याल से छूदर हो सकता है। छूदर मतलब छोटा, छोटा सोच, छोटा आ, समझ। तो छोटा समझ वालों को बड़े चीज़ दे दोगे तो वो उठा नहीं पाता है। तो इसलिए मेरे ख्याल से इस तरह से कहीं विकृतियाँ आया है। तो उन चीज़ों को जानने के लिए एक जो विधि है ये ज़ोक्चेन का माध्यम है। और ज़ोक्चेन जो था आज विश्व भर में बहुत प्रसिद्ध है और ख़ास करके आपके आपके ये क्या कहते हैं रशिया वगैरह में, यूरोप वगैरह में, अमेरिका वगैरह में ऐसे कई प्रैक्टिशनर है जो ज़ोक्चेन का प्रैक्टिस करते हैं। तो यहाँ बहुत बड़ा नुकसान भी है। यहाँ कोई ऐसा वो नहीं है कि ये आप कर सकते हो, ये नहीं कर सकते हो, ये करना चाहिए, ये नहीं करना चाहिए, ये ऊंचा है, ये छोटा है, ये अच्छा है, ये बुरा है, उसका कोई भाव नहीं रह जाता यहाँ पर। और बाकी चीज़ों में तो जैसे कि आपका जब सूत्रा में चरित्र निर्माण करना है तो ये अच्छा है करना है, ये बुरा है नहीं करना है, इस तरह के कि आपको एक छूट मिलता है। कोई रोकेगा मत करो, कोई बोलेगा करो इसको, ये अच्छा है, कोई बुरा है, उसका निकलता है। जब ज़ोक्चेन के पास पहुंच जाता है तो वहाँ पर कोई वो नहीं है, मतलब क्या कहते हैं अच्छा बुरा नीच ऊंच, इन चीज़ों का सीमाएं पूरा ख़त्म हो जाता है। तो यहाँ पर हम लोग एक चीज़ को जब हम देखते हैं तो मतलब क्या कहते हैं एक ही उसे भाव से देखते हैं। जैसे कि क्रिस्टल क्लियर, जो मतलब क्रिस्टल अगर आपके उंगली में हथेली पे रखा होगा, अंदर बाहर सब कुछ दिखेगा। अगर एक आ, क्या कहते हैं क्रिस्टल के अलावा कुछ और चीज़ रखोगे तो आप उसका एक भाग देख पाओगे, दूसरी भाग नहीं देख पाओगे। तो वहाँ द्वैत हो जाता है। जो द्वैत दो चीज़ों को, एक को समझ पाया दूसरा को नहीं समझ पाया, है ना जी। हमने मतलब जो क्या कहते हैं अगर हम लोग चांद को भी देखते हैं, चांद का हम एक तरफ को देखते हैं, दूसरे पहलू को नहीं देखते हैं। और रुपए में भी हम लोग जो है तो एक रखोगे तो एक हेड को देखोगे तो तेल को नहीं देख पाते हो, तेल को देखे तो हेड को नहीं देख पाते हो। तो यहाँ पर जो है तो हेड और तेल दोनों को देखना है, तो क्योंकि दोनों वो एक साथ ही होगा, दोनों के बगैर जो है तो वो कॉइन हो ही नहीं सकता है। उसी प्रकार हमारे क्या, हम लोग क्या कहते हैं, हमेशा मित्र को मित्र के नज़र से देखते हैं, लेकिन वही मित्र दुश्मन भी हो जाता है, जो दुश्मन है वो मित्र भी हो जाता है। दोनों पक्षों को हम नहीं देख के कि एक ही पक्षों को देखते हैं। जोक्चेन का मतलब संपूर्ण पक्ष को देखना है, उस चीज़ को जानना है। कप, जैसे हमारे पास पानी पीने का, चाय पीने का प्याला है, हम लोग पानी पीते हैं प्याला से, तो हम सोचते हैं कि ये पानी पीने के लिए उपयोगी है, लेकिन वो टूट जाता है तो दुख होता है। क्यों? उसे दूसरा पहलू टूटना भी है, वो हमने नहीं देखा। तो जोक्चेन ये सिखाता है कि टूट, क्या कहते हैं, वो जो टूट भी जाता है, गुम भी हो सकता है और ख़राब भी हो सकता है। हर पहलू को जानने का जो है तो एक संपूर्ण उसको जानना जो है तो वो जोक्चेन का एक विधियाँ हैं। तो ऐसे कई चीज़ें हैं। मैं देखता हूँ कि यहाँ पर 80 साल का जो बुज़ुर्ग है, मानते हैं कि वो एक कप टूटने के बारे में जानता है, तो लेकिन जब असल में देखा जाए तो मुझे नहीं लगता है कि उसको पता होगा कि कप भी टूटता है, क्योंकि इस तरह से घटनाएं मैंने देखी है। दूसरों को समझाने की बड़ा कोशिश करते हैं, अपने ऊपर अभी बीतता है तो वहाँ समझ नहीं पाता है। कारण यही है कि मतलब क्या कहते हैं, जानने की ढोंग तो करता है लेकिन असल में उसने जाना नहीं। तो जोक्चेन का जो विधियाँ हैं तो उस असलियत को आपको दर्शाता है, उस असलियत के बारे में समझाता है, उस असलियत के बारे में एक जानने की आपको एक आ, जानने की विधि देता है। तो वो एक जोक्चेन है इसको। यहाँ पर चलते चलते मैं एक आपको बौद्ध धर्म के डेडिकेशन, जो कोई भी हमने पुण्य किया है और वो केवल स्वयं को ही नहीं रखते हुए सारे संसार के जितने प्राणी हैं उन सब के लिए हम लोग बांटते हैं। तो वही मैं एक क्या कहते हैं छोटा सा डेडिकेशन वो करना चाहता हूँ, आपको अच्छा लगे। गो सुंदा पे गे वा गांगे बा खान सुन सेम चेन नाम के दोन दु ngo de son sam pe len de gun jang nem go son zo pe sang ge nyor to sho तो यहाँ पर मैं जो काव्य गा रहा था तो इसमें मैं इसको थोड़ा सा विस्तार करना चाहता हूँ। गोसुम तक पे केवा गंगी पा खमसुम सेमजन नम की दुंदुंगो तुसुम सब पे लेडिप कुंजांग ने कुसुम जोपे संगे न्यूर थोप शोक। इसका तात्पर्य ये है कि तीनों द्वारों से काया, वाक, चित्ता, तीनों द्वारों से जो हमने कर्म किया है वो सब तीन क्या कहते हैं सभी प्राणियों के लिए समर्पित। और उसमें द्विसुम सकपे लेडिप कुंजांग ने तीन समय का पास्ट, प्रेजेंट, फ्यूचर तीनों का आ, उन सबको जो किया कर्म जो कुछ भी होगा वो सबके सभी प्राणी के लिए डेडिकेट करने के साथ साथ और तीन जो हमारा क्या कहते हैं काया है, धर्मा काया, संभोगा काया, निर्माणा काया प्राप्त करने का एक प्रार्थना करता हूँ।
बहुत बहुत धन्यवाद गुरुजी, आपने बॉन बुद्धिज़्म के बारे में इतनी अच्छी और विस्तृत जानकारी हमारे दर्शकों को दी। साथ ही साथ आपने अपनी समर्पित प्रार्थना जो की और उसके बारे में भी हमारे दर्शकों को बताया। तो मैं धम्मदीप के टीम की तरफ से आपका बहुत बहुत आभारी हूँ।
बहुत बहुत स्वागत है और दोबारा भी आइए, कुछ इस तरह से हम और कुछ बातें आपके ऑडियंस को बता पाएँ, उसके लिए भी मैं हमेशा अग्रसर रहूँगा। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का आने का।
तो दर्शकों, ये थे आज हमारे साथ लीशु इंस्टीट्यूट के गेशे थुप्तेन नेगी रिम्पोचे जी। आज हमने उनसे जाना बौद्ध धर्म के बारे में, बॉन बुद्धिज़्म के बारे में। तो आज बस इतना ही। अगर आपके मन में इस कार्यक्रम के प्रति कोई शंका या जिज्ञासा हो तो आप हमें अपने स्क्रीन पर दिखाई देने वाले नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो अब आप डॉक्टर नीलिमा को आज्ञा दीजिए, फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमो बुद्धाय, जय हिंद।
नमो तस्स भगवतो अरहतो।